हवाई साहसिक गर्म हवा के गुब्बारे का मानव के लिए सबसे पहले लॉन्च वाहन के रूप में एक समृद्ध इतिहास है। नवंबर सत्रह में फ्रांसीसी कागज़ निर्माता मोंटगोल्फियर बंधुओं ने पेरिस के चेटो डे मोइट में दुनिया की पहली मानवयुक्त गर्म हवा के गुब्बारे की उड़ान का संचालन करके इतिहास रचा, जो गर्म हवा के गुब्बारे की गति के जन्म का प्रतीक था। बना में डाले गए ईंधन की मात्रा को नियंत्रित करके पायलट गुब्बारे के चढ़ने या उतरने को नियंत्रित कर सकता है। समय के साथ, गर्म हवा के गुब्बारे परिवहन के एक साधन से एक प्रिय विमानन खेल में विकसित हो गए हैं। इसके अलावा, उन्हें अक्सर हवाई फोटोग्राफी और हवाई यात्रा में नियोजित किया जाता है। हॉट एयर बैलूनिंग कई उद्देश्यों को पूरा करता है, जिसमें विमानन खेल प्रतियोगिताएँ, अन्वेषण, अवकाश गतिविधियाँ, हवाई फोटोग्राफी, हवाई कार्य, मौसम का पता लगाना, पर्यटन, भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण और मानचित्रण, साथ ही युवा लोगों के लिए लोकप्रिय विज्ञान शिक्षा शामिल है। एक व्यापक रूप से लोकप्रिय खेल के रूप में हॉट एयर बैलूनिंग सभी उम्र के व्यक्तियों के लिए उपयुक्त है। हॉट एयर बैलून को इंटरनेशनल एरोनॉटिकल फेडरेशन द्वारा सबसे सुरक्षित विमानों में से एक के रूप में मान्यता दी गई है। जब मौसम, हवा की गति, उपकरण और ईंधन जैसे कई प्रमुख कारकों पर सावधानीपूर्वक विचार और प्रबंधन किया जाता है, तो गर्म हवा के गुब्बारे अत्यधिक विश्वसनीय साबित होते हैं। पायलट गुब्बारे के अंदर की गर्मी को कुशलता से नियंत्रित करके गर्म हवा के गुब्बारे के चढ़ने और उतरने को नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एक बार जब गुब्बारा एक विशिष्ट ऊंचाई पर पहुँच जाता है और समतल उड़ान बनाए रखता है, तो यह उस ऊंचाई पर वायु द्रव्यमान से ढक जाता है, जो आसपास की हवा के समान गति से चलता है। गोंडोला में सवार यात्रियों को हवा से उड़ने की अनुभूति के बिना एक सहज यात्रा का अनुभव होता है। यह विशेषता गर्म हवा के गुब्बारे को हवाई फोटोग्राफी और दर्शनीय स्थलों की यात्रा जैसी गतिविधियों के लिए एक आदर्श विकल्प बनाती है। हालाँकि गर्म हवा के गुब्बारे में उड़ान भरना आमतौर पर सुरक्षित होता है, फिर भी इसे नेविगेट करने के लिए एक अनुभवी पायलट की आवश्यकता होती है। गुब्बारे को चलाने के लिए उचित हवा की दिशा और वायु प्रवाह का पता लगाना ही कुंजी है। पायलट दिशा बदलने के लिए वायु प्रवाह का उपयोग करते हुए चढ़ने या उतरने के लिए लिफाफे के अंदर हवा को गर्म या ठंडा करके गुब्बारे की उछाल को समायोजित करता है। गर्म हवा के गुब्बारे में उड़ना एक अविस्मरणीय अनुभव प्रदान करता है। जैसे जैसे गुब्बारा धीरे धीरे जमीन से ऊपर उठता है, यात्री नीचे की दुनिया को सिकुड़ते हुए देखते हैं जबकि परिदृश्य उनकी आँखों के सामने फैलता जाता है। लेस दैन I x हवाई साहसिक गर्म हवा के गुब्बारे में उड़ना एक अविस्मरणीय अनुभव प्रदान करता है। जैसे जैसे गुब्बारा धीरे धीरे जमीन से ऊपर उठता है, यात्री नीचे की दुनिया को सिकुड़ते हुए देखते हैं जबकि परिदृश्य उनकी आँखों के सामने फैलता जाता है। हवा से कोई व्यक्ति हलचल भरे शहर या लुभावने प्राकृतिक दृश्यों को देखकर आश्चर्यचकित हो सकता है, खुद को शांति और स्वतंत्रता की एक अनूठी भावना में डुबो सकता है। गर्म हवा के गुब्बारे की उड़ान की अवधि आमतौर पर मौसम की स्थिति और ले जाए गए ईंधन की मात्रा पर निर्भर करती है।
औसतन उड़ानें एक से कई घंटों के बीच चलती हैं। यात्रा के दौरान यात्री हवा के तापमान और हवा की गति में भिन्नता का अनुभव करते हुए विभिन्न ऊंचाई पर विविध दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। उपयुक्त मौसम की स्थिति वाले क्षेत्रों में गर्म हवा के गुब्बारे उत्सव आयोजित किए जाते हैं, जो सैकड़ों गुब्बारे और दर्शकों को आकर्षित करते हैं। नियमित गर्म हवा के गुब्बारे की उड़ानों के अलावा रोमांचकारी गर्म हवा के गुब्बारे के खेल भी होते हैं। उदाहरण के लिए गर्म हवा के गुब्बारे की दौड़ एक अत्यधिक लोकप्रिय गतिविधि है। प्रतियोगियों को एक निर्दिष्ट समय सीमा के भीतर निर्दिष्ट लक्ष्य तक पहुँचने का प्रयास करते हुए वायु प्रवाह और लक्ष्य बिंदु की स्थिति के अनुसार अपने उड़ान पथ को समायोजित करना होगा। हॉट एयर बैलूनिंग का ये प्रतिस्पर्धी पहलू पायलटों को अपनी उड़ान कौशल दिखाने के लिए अतिरिक्त चुनौतियाँ और अवसर प्रदान करता है। हवाई साहसिक हॉट एयर बैलूनिंग का ये प्रतिस्पर्धी पहलू पायलटों को अपनी उड़ान कौशल दिखाने के लिए अतिरिक्त चुनौतियाँ और अवसर प्रदान करता है। इसके अलावा रात के समय हॉट एयर बैलून शो एक मंत्रमुग्ध कर देने वाला अनुभव प्रदान करते हैं। जैसे ही अंधेरा छाता है, गर्म हवा के गुब्बारे रात के आकाश को रोशन करते हैं, उनकी रंगीन रोशनी अंधेरे में टिमटिमाती है। गुब्बारों की पृष्ठभूमि में शानदार रोशनी का ये जादुई प्रदर्शन एक स्वप्न जैसा माहौल बनाता है, जो इसे देखने वाले सभी को मंत्रमुग्ध कर देता है।